राघ रस बरसे राघ रस बरसे राघ हमीर राघ हमीर की उत्पत्ती कल्यान ठाट से हुई है इस राघ में दोनों मध्यम अर्थात शुद्धम और तीव्रम प्रयोग किये जाते हैं इनमें तीव्रम का अल्प प्रयोग केवल आरोह में पंचम यानि प के साथ किया जाता है परन्तु शुद्धम का प्रयोग आरोह और अवरोह दोनों में होता है इस राघ के आरोह में निशात अर्थात नीक के और अवरोह में गंधार यानि गर के प्रयोग सरल और वक्र दोनों प्रकारों से होते हैं इसके आरोह और अवरोह में साथ साथ स्वरों के प्रयोग होने के कारण इस राघ की जाती सम्पून सम्पून है इसका वादी स्वर धैवत यानि धह है और सम्वादी स्वर गंधार यानि गह है इस राघ का गायन समय रात्री का प्रथम पहर है राघ हमीर के आरोह अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिए आरोह सारे सार गामापार मापार गामादा नीधा सार और अब प्रस्तु थे अवरोह सानी धार पार मापार धार पार गामारे सार इस राग की पकड़ इस प्रकार है सारे सार गर्मादा अब प्रस्तुत है राग हमीर की स्वर्मालिका जो एक ताल मध्धिलय में निबद्ध है इसमें बारह मात्राएं होती हैं पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई सानी धापार दामा पगामा दानी सा सारे सानी धापामा पगामा अब प्रस्तुत है इस स्वर्मालिका का अंतरा सानी धापार दामा पगामा दानी सा अभी आपने सुनी राग हमीर की स्वर्मालिका अब सुनी इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल है जल धारा से सीखो आगे पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई जल धारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना जल धारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना जल धारा से सीखो आगे अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा जल धारा से सीखो आगे जीवन पथ में बढ़ना जल धारा से सीखो आगे अभी आपने सुनी राग हमीर की श्वर मालिका साथ ही सुनी इस स्वर मालिका पर आधारित रचना प्रागरस बरसे रागरस बरसे रागरस बरसे राग विभास राग विभास की उत्पत्ती भैरव थाट से हुई है इस राग में रिशब और धैवत यानि रे और धा ये दोनों स्वर कोमल प्रियोग किये जाते हैं इसमें मध्यम और निशाद अर्थात म और नी ये दोनों वर्जित स्वर हैं अर्थात ये दोनों स्वर इस राग में प्रियोग नहीं किये जाते और अवरू में पांच स्वर प्रियोग किये जाते हैं इस प्रकार इसके आरोह और अवरोह में पांच-पांच स्वरों के प्रियोग होने के कारण इस राग की जाती औरव-औरव है इसका वादी स्वर्व धैवत यानि धः है और समवादी स्वर्व रिशव यानि रे है इस राग का गायन समय प्राताकाल है राग विभास के आरोह अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह सारे गार पार धार सार और अब अवरोह इस राग की पकड इस प्रकार है पारदा पार गापा गारे सार अब प्रस्तुत है राग विभास की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्धिलाय में निबद है इसमें सुलह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है इस राग की स्वर्मालिका की स्थाई आग की प्रस्त्तुत प्रस्त राग की स्वर्मालिका की स्वर्मालिका प्रस्तुत थाई sa sa ri ri sa pa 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 dha sa dha pa ga pa pa dha pa pa ga pa ga ri sa ga pa pa dha pa pa ga अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिका का अंतरा गपपदादा सारे सा गपपदादाा सारे सा ठापगादा का अंतर प्दाक रिसा डालाशनी